Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वेज मोमोज़ की रेसिपी। मोमोज़ खाना किसे नहीं पसंद। जब भी हम मार्केट जाते हैं तो मोमोज़ ज़रूर खाते हैं, तो क्यों ना आज हम इसे हाइजीनिक तरीके से घर पर ही बना लें। साथ ही फ्रेंड्स, हम बनाएंगे इसके साथ खाई जाने वाली चटनी। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। पहले हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने पैन में हाफ कप पानी उबाल लिया है। हम इसमें दो टमाटर डाल देंगे। ये देखिए, टमाटर को मैंने इस प्रकार से काट लिया है। टमाटर के साथ हम यहाँ चार कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। इसके बाद हम इसे ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। जब तक हमारे टमाटर और लाल मिर्च पक रहे हैं, आइए तब तक सब्जियों को देख लेते हैं। यहाँ मैंने आधी बंद गोभी ली है। हम इसे ग्रेटर के मोटे ब्लेड से कद्दूकस करेंगे। ये देखिए, मैंने बंद गोभी को कद्दूकस कर लिया है। इसी प्रकार हम गाजर को भी कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए, मैंने गाजर को भी कद्दूकस कर लिया है। हम बंद गोभी और गाजर को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करके हम यहाँ हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। नमक को भी हम यहाँ मिक्स कर लेंगे और इसे 10 मिनट तक रेस्ट करने देंगे। इधर आप देख सकते हैं हमारे टमाटर और लाल मिर्च सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने देंगे। ठंडे होने के बाद हम टमाटर का छिलका निकाल लेंगे। छिलका निकालने के बाद आइए इसे थोड़ा क्रश कर लेते हैं। उसके बाद हम इसे ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। अब एक पैन में हम एक टीस्पून वेजिटेबल ऑयल गर्म कर लेंगे। अब हम यहाँ एक टीस्पून चॉप किए हुए अदरक और एक टीस्पून चॉप किए हुए लहसुन डाल देंगे। सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर कुछ सेकंड्स तक भूनने के बाद जो टमाटर और कश्मीरी लाल मिर्च की पेस्ट हमने तैयार की है उसे हम यहाँ डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम यहाँ हाफ टी स्पून चीनी और स्वादानुसार नमक डाल देंगे। नमक और चीनी को मिलाकर हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसे 10 मिनट तक पकने देंगे। इधर बंद गोभी और गाजर के रेस्ट करते हुए 10 मिनट हो गए हैं। हम इसे मलमल के कपड़े में निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसे इस प्रकार से स्क्वीज़ कर लेंगे। फ्रेंड्स, हम इस पानी को फेंकेंगे नहीं, इसका इस्तेमाल हम सब्जी बनाने में या फिर डो तैयार करने में कर लेंगे। ये देखिए, बंद गोभी और गाजर को हम निकाल लेंगे। इसके बाद आइए हम डो तैयार कर लेते हैं। एक बोल में हम दो कप मैदा ले लेंगे। इसके बाद हम इसमें क्वार्टर टी स्पून नमक और हाफ टी स्पून वेजिटेबल ऑयल डाल देंगे। सभी चीज़ों को हम यहाँ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो बंद गोभी और गाजर से पानी निकला है उसका इस्तेमाल करके हम यहाँ डो तैयार कर लेंगे।
हम यहाँ हार्ड डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे। आइए तब तक देख लेते हैं कि हमें स्टफिंग्स में और क्या-क्या डालना है। हम इसमें चॉप किए हुए एक टीस्पून लहसुन और चॉप किए हुए एक टीस्पून अदरक डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें दो हरे मिर्च बारीक टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप यहाँ हरी मिर्च अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लें। हरी मिर्च के बाद हम यहाँ हाफ कप हरे प्याज डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ अंत में क्वार्टर टी स्पून वेजिटेबल ऑयल डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा स्टफिंग्स तैयार है, इसे हम साइड रख देते हैं। इधर चटनी के पकते हुए लगभग 10 मिनट हो गए हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम यहाँ एक टीस्पून सिरका, एक टीस्पून सोया सॉस, एक teaspoon red chilli sauce, half teaspoon chilli flakes और हाफ टी स्पून काले मिर्च पाउडर डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। इसे एक से दो मिनट तक पकाकर हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे। हमारे मोमो की चटनी बनकर तैयार है। इधर डो के रेस्ट करते हुए लगभग आधे घंटे हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। आइए अब मोमोज़ तैयार कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ नींबू के आकार का पेड़ा ले लिया है। हम इसे इस प्रकार बेल लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पेड़े पर थोड़ा मैदा लगा सकते हैं। पेड़े को हमें यहाँ बिल्कुल पतला बेलना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल पतला बेल लिया है। अब हम इसमें स्टफिंग्स भरेंगे। ये देखिए अच्छी मात्रा में स्टफिंग्स हमें यहाँ फिल करनी है। ये देखिए अब हम इसे इस प्रकार फोल्ड कर लेंगे और इसे पोटली का शेप दे देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इसे इस प्रकार सावधानी से बंद करना है, नहीं तो हमारी स्टफिंग्स बाहर निकल सकती है। ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम यहाँ निकाल देंगे। आइए अब दूसरी तरीके से मोमो बनाते हैं। ये देखिए उसी प्रकार हम पेड़े को पतला बेल लेंगे। उसके बाद इसमें स्टफिंग्स फिल कर लेंगे। उसके बाद हम इसे इस प्रकार फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हाथ से ऐसे दबाते हुए इसे बंद करेंगे। ये देखिए हम इसे लेफ़्ट हैंड से इस प्रकार पुश करेंगे। ये देखिए हमारा दूसरे शेप का मोमो भी तैयार है। इसी प्रकार हम सभी मोमो तैयार कर लेंगे। आइए अब मोमोज़ को स्टीमर में स्टीम कर लेते हैं। यहाँ मैंने स्टीमर में पानी उबलने के लिए रख दिया था। हम यहाँ ब्रश की सहायता से ऑयल लगा देंगे ताकि हमारे मोमोज़ यहाँ चिपके नहीं। अब हम यहाँ मोमोज़ रख देंगे।
अब हम इसे ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे 12 से 15 मिनट तक पकने देंगे। मोमोज़ के पकते हुए 15 मिनट हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पूरी तरीके से पक गए हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी प्रकार सभी मोमोज़ तैयार कर लेंगे। आइए अब मोमोज़ को सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारे मोमोज़ बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। आप इसे ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं कि आपको ये कैसे लगे। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले Recipes की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लें। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मोमोज़ अंदर से कितने अच्छे तरीके से पक गए हैं। मैं फिर मिलती हूँ एक नए डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें।